उत्राखंड के मुख्यमंत्री पुसकर सिंग धामी ने खटीमा के एक होटल में आयोजीत प्रांतिय उद्योग व्यापार मंदल के द्वारा कारिक्रम में भाग लिया इस मौके पर व्यापार मंडल के पदादिकारियों और व्यापारियों ने मुख्यमंतरी उसकर सिंग धामी का जोरदार स्वागत भी किया इस मौके पर उपस्तित अस्थानी व्यापारियों से समबात करते हुए मुख्यमंत्री धामी ने कहा कि खटीमा इलाके से मेरा गहरान आता रहा है और ये देखकर मुझे खुशी होती है कि खटीमा लगातार विकास की ओर बढ़ रहा है मुख्यमंत्री धामी ने कहा कि जब जब मैं अपने घर खटीमा आता हूँ तो मुझे एक नई उर्जा मिलती है यहां के छोटे बड़े हर वर्क के व्यापारियों से जब मैं उनकी दुगान पर जाकर मिलता हूँ तो मुझे यह देखकर प्रसंगता होती है कि हमारी सरकार के द्वारा किये जा रहे विकास कारियों का लाव छेत्र और राजी के हर व्यापारी वर्क को प्राप्त हो रहा है मुख्यमंत्री धामी ने इस आउसर पर उपस्थित सभी व्यापारियों एवं जन्ता से इन विकास कारियों को आगे बढ़ाने के लिए उनका साथ और उनका आशिरवाद भी मांगा आप सबको पता है कि खटीमा एक आदर्स खटीमा बने ये मेरा निरतर प्रयास का आए मैं पहले दिन से जब मैं यहां का विजायक नहीं भी था तब ही मैं सुसता था कि मेरा खटीमा सबसे आदर्स खटीमा नहीं नहीं चीए सबसे उत्तम खटीमा बनना चीए और हर चित्र में खटीमा का नाम बनना चीए उस तिरिष्टी से बहुत सारी प्रियास लगाता है यहां पर जी गए मैं उसमें फिस्तार से नहीं जाओंगा लेकिन मैंने हमेशा कोसिस करी है कि फिकास आधारी प्राव्टी भी आगे बढ़ने चाहिए आपको बता दें कि यह घटना शुक्रवार के साम की है उसके बाद सनीवार को मुख्यमंत्री पुसकर सिंग धामी चंपावत के सीमांत छेत्र में रोड सो निकाल कर जनता का समर्थन मांगा मुख्यमंत्री पुसकर सिंग धामी ने सनिवार देर साम अपने विधान सभा छेतर चमपावत के सीमांत टनकपूर और बनवसा इलाके में रोट सोकर के अलमोडा लोग सभा सीट से भारती जनता पार्टी के परत्यासी अजय टम्टा के लिए परचार किया इस दोरान मुख्यमंत्री धामी जनता को समदित करते हुए भाजपा की केंद्र और राज सरकार के द्वारा इलाके के विकास के लिए चलाई जा रही योजनाओं की विस्तित जानकारी आम जनता को दी और अपने काम के भरोसे जनता से उनका असिरवाद और समर्थन भी मुख्यमंत्री धामी ने इस दोरान सभी को मोदी जी की और से राम राम प्रणाम भी किया मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी उत्राखंड से विसीस लगाव रखते हैं जिसकी चलते राज्य के विकास के लिए वो कोई कोर कसर बाकी नहीं रहते है आने वाले समय में टानकपूर छेतर को और भी विक्षित किया जाने का प्लान है कैलास मांसरोवर यातरा टानकपूर से होकर गुजरेगी ऐसे में रोजगार के नए अवसर भी विक्षित होंगे जिसका लाव स्थानिय युवाओं को और लोगों को मिलेगा इस विकास के लिए आपका असिरवादा और समर्तन बहुत ही जरूरी है और हमें पूरा विश्वास है कि उत्राखंड के सभी पांस सीटों पर बीजेपी बहमत के साथ जीतने जा रही है इसने कहीं ही जिस्विता नहीं हो जाए कि आपने मतार करना है लेकिन आज से आज तेरह कर लिए कुल पांस दिनका समय बजा हुआ है पांस दिनके समय में है हम सब को पूरे छेट में जाकर कहना है यूपी नियूज 9 के लिए खटीमा से अनुच कुमार सर्मा के साथ चंपावत से लक्षमन सिंग बिस्ट की रिपोर्ट